हेलो एवरीवन, आज साढ़े चार बजे शाम में जब मैं रेसिपी बना रही थी तो बेल की आवाज़ आई। मैं डोर खोली तो देखी पोस्टमैन भैया। उसने कहा कि आप यहाँ पे सिग्नेचर कर दो, आपका google adsense pin आया है। मैं बहुत खुश हुई और जल्दी जल्दी सिग्नेचर करने लगी। उसके बाद मैंने पोस्टमैन भैया से कहा कि चाय पानी, तो उसने चाय पानी से इनकार कर दिया। फिर मैं अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को google adsense दिखाई और मेरे सास को भी दिखाई, तो सब खुश हो गए। मेरे सास भी बहुत खुश थी, मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे बहुत खुश हुए देखकर, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करी हूँ इसमें। सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा करती हूँ। अल्लाह का बहुत बड़ा करम है क्योंकि मैं एक बार अप्लाई करी और आठ दिन के अंदर google adsense घर पर पहुँच गया। क्योंकि मैं यूट्यूब पे देखी थी, बहुत से लोग कह रहे थे कि मैं अप्लाई किया नहीं आया, पंद्रह दिन के बाद आया या सोलह दिन के बाद आया। किसी ने कहा मैं दो बार तीन बार अप्लाई किया, दो महीने के बाद फिर अप्लाई किया तब आया। लेकिन यहाँ पे मैं एक बार अप्लाई करी और आप सबकी दुआ से आठ दिन के अंदर आ गया। मैं तो यकीन ही नहीं कर पा रही थी कि ये इतना जल्दी आ जाएगा। जब मैं google adsense pin apply कर रही थी ना, तो मैं थोड़ा डरी हुई थी। मुझे ऐसा लग रहा था पता नहीं एक बार दो बार कितना बार अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि पासपोर्ट में मेरा पोस्ट ऑफिस का पहले का पिन था और अभी यहाँ का पिन चेंज हो चुका है। जहाँ पे मैं रहती हूँ ना, वहाँ का पोस्ट ऑफिस का पिन चेंज हो गया था। तो मैं ऐसे में क्या करती, पोस्टमैन भैया को कॉल करी और बोली कि पोस्टमैन भैया मेरा google adsense pin ke liye apply करना है और पहले का पिन है, अब क्या करें। तो वो बोले ठीक है आप अप्लाई कर दीजिए, बाकी मैं समझ लूँगा, मैं आपके घर तक ला के पहुँचा दूँगा। पोस्टमैन भैया हमारे बहुत पुराने और पहचान के थे, इसलिए मुझे दिक्कत नहीं हुआ और ये आठ दिन के अंदर आ गया। और फ्रेंड्स आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है और आगे भी इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहे। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इसलिए कि मैं बहुत मेहनत करी और इसका फल मुझे मिला, आप सबका सपोर्ट भी है। और मैं आप सबसे अपना छोटा सा शेड्यूल शेयर करती हूँ। सबसे पहले सुबह मुझे साढ़े पाँच बजे उठना पड़ता है और बच्चों का टिफ़िन बनाना है, फिर बच्चों को स्कूल भेजना है। तीन साल का बेटा है उसे भी देखना है। हस्बैंड को नौ बजे फिर मुझे टिफ़िन बना कर देना है। सास का पैर फ्रैक्चर है, उन्हें भी देखना है। घर का सारा काम करना है क्योंकि घर पे मेड नहीं है। बच्चे दो बजे घर आ जाते हैं, उन्हें लंच कराना है। मुझे शाम में थोड़ा वक्त मिलता है तो चार बजे मैं अपना रेसिपी बनाती हूँ। उसके बाद जब शाम हो जाता है तो बच्चों को लेके बैठना पड़ता है पढ़ाने के लिए। बच्चे जब पढ़ के उठ जाते हैं तो फिर उनका डिनर बनाना है, उन्हें डिनर कराना है, फिर उन्हें सुलाना भी है। जब वो सो जाते हैं तो साढ़े बारह पौने एक हो जाता है। फिर मैं आ जाती हूँ अपने काम करने के लिए। मीन डब करना, एडिटिंग, अपलोड, ये सब करने के बाद दो से ढाई बज जाता है। फिर उसके बाद मैं जाकर सोती हूँ। तो फ्रेंड्स यही है मेरा छोटा सा शेड्यूल। अगर आपको पसंद आ जाए तो like, share and subscribe. Take care, bye bye.